अब तक हमने जो भी सीखा है, उसके बारे में जानने के लिए किसी तस्वीर पर क्लिक करें। उस प्रकार का मालवेयर जो बिना जानकारी या अनुमोदन के तुम्हारी सूचना चोरी करने का प्रयास करे, उसे स्पाईवेयर कहते हैं। ये तुम्हारा पासवर्ड जानने के लिए एक वैध प्रोग्राम के ज़रिए वेब ब्राउजिंग डेटा का पता लगाने या कीबोर्ड पर दबने वाली कीज की निगरानी करता है। घरेलू स्पाईवेयर का ज़्यादातर उपयोग नियोक्ता करते हैं, ताकि उन्हें नेटवर्क में इंटरनेट की पूरी जानकारी मिलती रहे और अपने कर्मचारियों की ऑनलाइन गतिविधियों पर नज़र रख सकें। व्यावसायिक स्पाईवेयर व्यावसायिक उद्यमों को नुकसान पहुँचाने के मकसद से बनाए जाते हैं। ज़्यादातर हमें उनकी ज़रूरत नहीं होती, पर कुछ लोग इस तरह के जाल में फंस जाते हैं। की लॉगर्स स्पाईवेयर होते हैं जो पासवर्ड्स के अलावा हमारे की स्ट्रोक का डेटा रखते हैं। चैट लॉगर्स और ईमेल रिकॉर्डर्स भी स्पाईवेयर के प्रकार हैं। इस तरह के स्पाईवेयर हमें आए या भेजे हुए सभी चैट्स और ईमेल्स को दर्ज करते हैं। वो हमारे ईमेल अकाउंट या चैट मेल से कीमती जानकारी चोरी कर सकते हैं। Modem hijacking software internet connection वाले किसी मोबाइल फ़ोन के डायलर में पहुँचने के लिए बनाया गया है। कई उपभोक्ताओं को ज़्यादा फ़ोन बिल चुकाना पड़ता है क्योंकि मॉडल हाईजैकर सॉफ्टवेयर उनके फ़ोन में डायलर इंस्टॉल कर देता है। हम स्पाईवेयर ब्लॉकर सॉफ्टवेयर और सुरक्षा जाँच से स्पाईवेयर को हटा सकते हैं। बॉटनेट्स शब्द रोबोट्स और नेटवर्क से मिलकर बना है। बॉटनेट्स में हर कंप्यूटर को बॉट कहा जाता है। इस तरह के बॉट्स के नेटवर्क का इस्तेमाल साइबर अपराधी अपराध करने में करते हैं, इसीलिए इसे बॉटनेट्स कहा जाता है।